पंच केदार ये यात्रा है खुद से खुद को मिलाने की, ये यात्रा है खुद से शिव को मिलाने की, ये यात्रा है खुद को शिव के चरणों में समर्पित कर देने की। जी हाँ, ये यात्रा है पंच केदार की। देवों के देव महादेव के पांचों मंदिर उत्तराखंड में स्थित हैं और पांचों केदार की यात्रा करने के लिए आपको यात्रा प्रारंभ करनी होगी रुद्रप्रयाग से। केदारनाथ मंदिर भारत के उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित हिंदुओं का प्रसिद्ध मंदिर है। उत्तराखंड में हिमालय पर्वत की गोद में केदारनाथ मंदिर 12 ज्योतिर्लिंग में शामिल होने के साथ साथ चार धाम और पंच केदार में से भी एक है। यही है वो शिला जो जून 2013 में उत्तराखंड में अचानक आई तबाही और भयंकर आपदा के समय केदारनाथ मंदिर की सुरक्षा के लिए तैनात रही। कहते हैं कि अचानक आई बाढ़ के समय ये एक बड़ी शिला मंदिर के पीछे की तरफ आकर रुकी और इसकी वजह से पानी दोनों तरफ से छटकर जाने लगा और मंदिर सुरक्षित रहा। मंदाकिनी के तट पर बना हुआ ये खूबसूरत मंदिर सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक, चार धामों में से एक कहलाता है। मंदिर तक पहुंचने के लिए आपको 18 किलोमीटर का पैदल मार्ग ही अपनाना पड़ता है। यहाँ की प्रतिकूल जलवायु के कारण मंदिर अप्रैल से लेकर नवंबर माह के मध्य तक ही दर्शन के लिए खुलता है। केदारनाथ में भगवान शिव की पीठ की पूजा की जाती है। कत्यूरी शैली में पत्थरों से बने इस मंदिर का निर्माण पांडवों के पौत्र नितेश सिंह ने कराया था। यहाँ स्थित स्वयंभू शिवलिंग बहुत ही प्राचीन है और मंदिर के चारों तरफ का नज़ारा बहुत ही भव्य है, मन को रोमांचित और उत्साहित कर देने वाला है। कहते हैं कि आदि शंकराचार्य ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था।
तुंगनाथ उत्तराखंड के गढ़वाल के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित एक पर्वत है। तुंगनाथ पर्वत पर स्थित है तुंगनाथ मंदिर, जो 3460 मीटर की ऊंचाई पर बना हुआ है और पंच केदारों में से सबसे ऊंचाई पर स्थित है। यह मंदिर हजारों वर्ष पुराना माना जाता है और यहाँ भगवान शिव की पंच केदारों में से एक के रूप में पूजा की जाती है। यहाँ पर भगवान भोलेनाथ की भुजाओं की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर का निर्माण पांडवों द्वारा भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए किया गया था। तुंगनाथ की चोटी 3 धाराओं का स्रोत है, जिसमें अक्षकामनी नदी बनती है। मंदिर चोपटा से 3 किलोमीटर दूर स्थित है। कहा जाता है कि पार्वती माता ने भी शिव जी को प्रसन्न करने के लिए यहाँ ब्याह से पहले तपस्या की थी। अनेक कथाओं के अनुसार पांडवों ने जब शिव की आराधना के लिए उनको खोजना स्टार्ट किया तो वो एक महिष के रूप में उनको मिले, एक भैंसे के रूप में उनको नजर आए। जैसे ही भीम ने उनको पकड़ना चाहा, वो धरती में समाने लगे और उनके अंग जहां जहां निकले वो पंच केदार कहलाए, जिसमें से केदारनाथ में उनकी पीठ की पूजा होती है, तुंगनाथ में भुजा, मध्यमहेश्वर में नाभि, रुद्रनाथ में मुख और कल्पेश्वर में जटायु की पूजा की जाती है। पंच केदार में तृतीय स्थान में मदमहेश्वर को माना गया है। मदमहेश्वर में भगवान शिव की नाभि की पूजा की जाती है। मदमहेश्वर उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र के रुद्रप्रयाग जिले में समुद्र तल से 3290 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। चारों ओर हिमालय पहाड़ों से घिरे इस रमणीय स्थान की खूबसूरती देखते ही बनती है। मध्यमहेश्वर मंदिर से 3-4 किलोमीटर ऊपर एक बुग्याल आता है, जहां पर एक छोटा सा मंदिर है जिसे बूढ़ा मध्यमहेश्वर भी कहा जाता है। शिव, महेश्वर, शंभु, पिनाकी, शशि शेखर, वामदेव, कपर्दी, शंकर ऐसे अनेकों नाम से जाने जाते हैं हमारे देवों के देव महादेव।
रुद्रनाथ मंदिर भारत के उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में स्थित भगवान शिव का एक मंदिर है, जो कि पंच केदार में से एक है। समुद्र तल से 2290 मीटर की ऊंचाई पर स्थित रुद्रनाथ मंदिर भव्य प्राकृतिक छटा से परिपूर्ण है। रुद्रनाथ मंदिर में भगवान शिव के एकानन यानी मुख की पूजा की जाती है, जबकि संपूर्ण शरीर की पूजा नेपाल की राजधानी काठमांडू के पशुपति में की जाती है। रुद्रनाथ मंदिर के सामने से दिखाई देती नंदा देवी और त्रिशूल की हिमालय चोटियां यहाँ का आकर्षण बहुत बढ़ाती हैं। रुद्रनाथ मंदिर तक पहुंचने के लिए आपको लगभग 22 किलोमीटर की खड़ी चढ़ाई चढ़नी होती है। यूं तो मई के महीने में ही रुद्रनाथ के कपाट खुलते हैं, तभी से यात्रा शुरू हो जाती है, लेकिन अगस्त सितंबर के महीने में यहाँ पर फूलों से लकदक घाटियाँ लोगों का मन मोह लेती हैं। जितना मनमोहक रुद्रनाथ मंदिर के आसपास का वातावरण है, उतनी ही मनमोहक यहाँ पर आरती होती है। मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ की आरती को सुने और उसका आनंद लें। हेलंग से चलकर देवग्राम होते हुए आप पहुंच जाते हैं उर्गम वैली। उर्गम वैली में ही कल्पगंगा घाटी के किनारे पर स्थित है कल्पेश्वर मंदिर। कल्पगंगा को प्राचीन काल में हिरण्यवती नाम से पुकारा जाता था। इसके दाहिने स्थान पर स्थित तट की भूमि दुर्वासा भूमि कही जाती है। इस जगह पर ध्यान बद्री का मंदिर है। कल्पेश्वर चट्टान के पाद में एक प्राचीन गुफा है, जिसके भीतर गर्भ में स्वयंभू शिवलिंग विराजमान है। कल्पेश्वर चट्टान दिखने में जटा जैसी प्रतीत होती है। केदारों में पांचवें केदार पर कल्पेश्वर आते हैं और यहाँ पर इनकी जटाओं की पूजा की जाती है।
देवग्राम के केदार मंदिर के स्थान पर पहले कल्प वृक्ष हुआ करते थे। कहते हैं कि यहीं पर देवताओं के राजा इंद्र ने दुर्वासा ऋषि के श्राप से मुक्ति पाने के लिए शिव आराधना कर कल्पतरु प्राप्त किया था। कहते हैं कि यहीं पर अप्सरा उर्वशी का भी बनाया गया था।